आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि अमरूद हम प्रेग्नेंट महिला खा सकती है या नहीं खा सकती, या जो महिला प्रेगनेंसी ट्राई कर रही है, प्रेग्नेंट होना चाहती है, वो अमरूद खा सकती है नहीं खा सकती। इस टाइप के मेरे पास काफ़ी आजकल कमेंट्स आ रहे हैं, क्योंकि सर्दियों में एक बहुत ही स्वादिष्ट फल होता है अमरूद, जिसका हर कोई आनंद लेना चाहता है। तो पर क्या ये डर सताता है उनको कि प्रेग्नेंट महिला को कि कहीं मेरे बच्चे को या मुझे नुकसान तो नहीं होगा प्रेगनेंसी के दौरान। और कोई प्रेग्नेंट होना चाहती है जो एक दो साल से ट्राई कर रही है और नहीं हो रहा, तो कहीं ना कहीं उनको एक डर सा लगता है कि इस फल से कहीं मुझे प्रॉब्लम तो नहीं होगी, ये मैं तो मैं आज के वीडियो में पूरी जानकारी आपको शेयर करूंगा। इसमें दो टाइप के जो अमरूद होते हैं, एक कच्चा अमरूद होता है, हरा वाला अमरूद होता है, और एक येलो वाला होता है जो पका हुआ अमरूद होता है। क्या दोनों में कोई डिफरेंस है और दोनों में क्या फ़ायदा होगा और कब नुकसान होगा और कितना खाना चाहिए, हम पूरी डिटेल्स में बात करेंगे। सबसे पहला पॉइंट हमारा आता है फर्टिलिटी को भी बढ़ाता है अमरूद, यानी किसी को प्रेग्नेंट होने में हेल्प कैसे करता है, क्योंकि इसके अंदर एक तो प्रचुर मात्रा में, बहुत ज़्यादा मात्रा में फाइबर पाया जाता है और किसी भी न्यूट्रिशन जो भी आप खाना खाते हो उसके डाइजेशन के लिए फाइबर बहुत ज़रूरी होता है। यानी आप और कुछ भी खाओगे तो उसका डाइजेशन के लिए फाइबर, जो आपको पता है सलाद के रूप में एक तरह से अमरूद को देखा जाता है, जो बहुत ही अच्छा है। दूसरा आता है इसके अंदर विटामिन सी पाई जाती है, तो हमारे शरीर में कोई भी सेल डैमेज हो, जैसे किसी महिला के पीरियड्स आते हैं, पीरियड्स आने के बाद में जो उसके गर्भाशय जो यूट्रस है उसकी लेयर की मरम्मत करना, अच्छी उसकी लेयर बनना और अच्छा अंडा बनने के लिए यानी नई सेल की ग्रोथ कराने के लिए विटामिन सी की आवश्यकता होती है जो अमरूद के अंदर होती है। दूसरा फोलेट पाया जाता है जो विटामिन बी नाइन होता है, फोलिक एसिड होता है, जो बच्चा अगर प्रेगनेंसी हो जाती है तो उसकी स्पाइनल कॉर्ड यानी रीढ़ की हड्डी बनाने में हेल्प होती है। तो ये इस तरह से अगर कोई महिला प्रेग्नेंट होना चाहती है उसके लिए भी बहुत अच्छा है, वो खा सकती हैं। अब कितना खा सकती हैं वो भी मैं डिटेल्स में बताऊंगा। सेकंड पॉइंट है गर्भावस्था यानी प्रेगनेंसी के दौरान हम अमरूद खा सकते हैं, तो बहुत अच्छी तरह से आप अमरूद को साफ करके खा सकते हैं, यानी अमरूद को धोना बहुत आवश्यक है। ये एक चीज़ का आप हमेशा ध्यान रखें, कोई भी फल हो उसको धो के ही खाएं। और दूसरा, कई बार कुछ लोग छील के खाते हैं उसको, है ना, उनको हार्ड लगता है, तो ये भी एक आपकी इच्छा के ऊपर है कि छील के ही खाएं, आप छील के खा सकते हैं। बाकी उसकी जो लेयर होती है बाहर वाली उसको भी आप खा सकते हैं, उसमें और ज़्यादा फाइबर होगा और फाइबर की उच्च मात्रा होने से आपके पाचन में सुधार करता है, विटामिन सी पाया जाता है, इसलिए इसको प्रेगनेंसी में खाना ही चाहिए। अब अमरूद खाने से आपको फायदे क्या क्या होंगे वो हम बात करते हैं। अगर किसी महिला को ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है, यानी कई बार महिला नॉर्मल होती है पर प्रेगनेंसी के दौरान उनको ब्लड प्रेशर हो जाता है, उसकी प्रॉब्लम रहती है, ब्लड प्रेशर को नॉर्मल रखने का भी काम करता है, यानी आपको बीपी की प्रॉब्लम को भी आपको सॉल्यूशन देता है। नेक्स्ट पॉइंट आता है एनीमिया से बचाव, यानी खून की कमी से भी बचाता है, क्योंकि विटामिन सी जो हमारे ब्लड बनाने के लिए जो आयरन चाहिए, और आयरन के हमारे शरीर में एब्जॉर्प्शन के लिए, यानी आयरन हमारे शरीर में खून में पहुंचे, इसके लिए विटामिन सी की आवश्यकता होती है, जो बहुत ही अच्छा है। शिशु का विकास यानी बच्चे के विकास के लिए भी बहुत अच्छा है। अमरूद के अंदर जो भी न्यूट्रिशन पाए जाते हैं वो अच्छे हैं। तीसरा आता है संक्रमण का खतरा, यानी आपको इन्फेक्शन से बचाता है, क्योंकि इसके अंदर मिनरल्स भी पाए जाते हैं, विटामिन भी पाया जाता है, फाइबर भी पाया जाता है, यानी जो हरा वाला अमरूद है वो ज़्यादा बेनिफिट है। दूसरा इसका देखो जो बीज होते हैं वो आपको थोड़ा सा नुकसान कर सकते हैं, बाकी आपको पूरा ही बेनिफिट होता है इससे। तो आपको इसमें इन्फेक्शन से यानी इम्यूनिटी आपकी बढ़ाता है, अगर इम्यूनिटी बढ़ेगी तो आपको हेल्थी रखने का काम करेगा। अब इसमें कुछ लोग कहते हैं कि अमरूद खाने से आपको सर्दी जुकाम हो सकता है, आपको अपेंडिक्स की प्रॉब्लम होती है, तो किसको प्रॉब्लम होगी और किसको नहीं खाना चाहिए वो भी मैं आपको बताऊंगा। नेक्स्ट पॉइंट है गेस्टेशनल डायबिटीज, यानी किसी को डायबिटीज नहीं है पर प्रेग्नेंट होने की वजह से डायबिटीज हो जाता है और बहुत से महिलाओं को ऐसा हो जाता है, तो गेस्टेशनल डायबिटीज़ बोलते हैं। तो ये फाइबर युक्त जो फूड होता है वो हमारे शरीर में मोटापा कभी नहीं बढ़ाता। अगर कोई महिला बहुत ज़्यादा मोटी हो रही है या वो हेल्थी हो रही है तो वो ये फूड खाने से वो अपना एक तरह से फाइबर अच्छी तरह से मिलेगा, थोड़ा सा न्यूट्रिशन में मल्टीविटामिन्स आपको मिल जाएंगी इस फूड के अंदर, तो वो अपना वेट भी कम कर सकती है। इससे खाने से कभी वेट नहीं बढ़ेगा, यानी प्रचुर मात्रा में इसमें विटामिन पाया जाता है, वो सभी पोषक तत्व होते हैं। विटामिन ई पाया जाता है जो आपके भ्रूण यानी आपका बच्चा बनेगा उसके डेवलपमेंट के लिए बहुत आवश्यक है, और ख़ासकर महिलाओं को प्रेग्नेंट होने में भी विटामिन ई हेल्प करती है। विटामिन ई आपके ब्रेस्ट में दर्द होने से भी बचाती है। दूसरा, आपको स्किन वाला निखार लेके आती है विटामिन ई, तो ये भी आपके लिए बहुत एक अच्छा सोर्स है विटामिन के लिए, अमरूद आप खा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका हो सकता है कि अमरूद का जूस खाना पीना चाहिए या अमरूद का फल खाना चाहिए। तो मेरे अकॉर्डिंग सबसे बेस्ट है कि आप अमरूद का फल जो लेके आते हो उसे अच्छे से धो के खाएं, क्योंकि जो डब्बा पैक होता है, जूस होता है, उसको आप नहीं लें तो ज़्यादा बेटर है। पर किसी को शौक है तो ले सकता है लिमिट अमाउंट में, और फ्रीज का ना खाएं, बाहर रखा हुआ, और एक बार में जो एक अमरूद काटो उसको उसी टाइम आप खा सकते हैं। अब नुकसान क्या हो सकते हैं आपको अमरूद खाने से प्रेगनेंसी में? तो अमरूद से फाइबर होता है, अधिक सेवन के कारण किसी को अगर खाना पचता है और इसके बहुत ज़्यादा मात्रा में, यानी दिन में दो तीन अमरूद खाओगे तो उससे क्या होगा, आपको खाना पचना की समस्या हो सकती है, आपको डायरिया हो सकता है, दस्त ज़्यादा लग सकते हैं। बाकी इसके अंदर जो बीज पाए जाते हैं, अगर किसी को स्टोन यानी पथरी की प्रॉब्लम रहती है तो वो एक से ज़्यादा अमरूद ना खाए। वैसे तो एक या दो अमरूद ही नॉर्मल सफिशिएंट है, किसी भी फूड का या किसी भी फल का हद से ज़्यादा सेवन नहीं करना चाहिए।
चाहे कोई भी फल हो। तो एक से दो फल खाओ जिससे आपको ना भी सर्दी भी नहीं होगी। फिर बोला जाता है कि इससे सर्दी जुकाम रहने का खतरा रहता है, तो आप सुबह या शाम ना खा के आप दिन को धूप में बैठ के आराम से आप इसका सेवन कर सकते हैं। आप बोलते हैं कि थोड़ा ठंड करता है तो अच्छा है, ऐसा कुछ भी नहीं है कि इससे आपको सर्दी जुकाम ही होगी, इससे कोई सर्दी जुकाम नहीं होगी। आप इसको अगर खाएंगे तो धूप में बैठ के आराम में, लंच टाइम में आप आराम से, है ना, तो ये अमरूद खा सकते हैं, जो बहुत ही स्वादिष्ट फल होता है, मुझे बहुत अच्छा लगता है और आप शायद आप सबको अच्छा लगता होगा। किस किस को अच्छा लगता है वो कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताएं। अब इसमें प्रेगनेंसी से रिलेटेड और भी कई आप लोगों के क्वेश्चन हो सकते हैं, आप मुझे ज़रूर कमेंट्स करें, चाहे प्रेग्नेंट होना चाहती हैं या प्रेगनेंसी से रिलेटेड, मैं उस पर वीडियो बना के ज़रूर आपको रिप्लाई करूंगा। तो ज़रूर ये फूड खाएं और अपनी हेल्थ का ज़रूर ध्यान रखें। मैं हूं Mr Shyam, एम्स हॉस्पिटल में। आपको अगर मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।